Hello students, कैसे हैं आप सब? चलिए स्टार्ट करते हैं आज की worksheet. आज की worksheet है आपकी worksheet no 29। सब्जेक्ट है आपका इंग्लिश और डेट है आपकी 1 नवंबर। क्लास है एट्थ। यहाँ पे आपको अपना नाम और यहाँ पे आपको अपना टीचर का नाम लिखना है, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं कंजक्शन के बारे में। आज हम पढ़ने वाले हैं बच्चों कंजक्शन के बारे में इस worksheet में। तो worksheet स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बातें बताना चाहूँगी। जैसे कि आपको पता ही है कि हमारे चैनल पर दो कॉन्टेस्ट चल रहे हैं इस टाइम पे। फर्स्ट आपका है, अगर आप यहाँ के वीकली विनर्स बनना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना, आपको हमारी सारी अपनी क्लास की सारी वीडियोस को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है। दूसरा हमारा राइटिंग कंपटीशन चल रहा है जो कि चल रहा है letsguidekids activity channel पे। तो चलिए बच्चों अब स्टार्ट करते हैं अपनी ये worksheet. अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो इन दोनों में से किसी भी आप कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। A conjunction is a word that joins two or more words, phrase and clause. ठीक है, कंजक्शन वो वर्ड होता है जो किसी दो वर्ड को या फिर फ्रेज को या फिर क्लॉज को इनडायरेक्टली हम कह सकते हैं किसी वर्ड या सेंटेंस को जो ज्वाइन करे उसे हम कहते हैं कंजक्शन। ठीक है, let's look at the following example. चलिए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। वर्ड सिल्वर एंड गोल्ड, अगर वर्ड देखें तो सिल्वर एंड गोल्ड जो ये एंड है ये क्या है बच्चों, कंजक्शन है। Phrase over the river and through the woods, तो ये एंड यहाँ पे भी क्या आ रहा है आपका कंजक्शन की तरह आ रहा है। Clause Mary planted a flower and she watched it grow, तो ये एंड यहाँ पे क्या कर रहा है, कंजक्शन का काम कर रहा है इन दोनों को ज्वाइन करने का। अब कुछ कंजक्शन के बारे में पढ़ेंगे हम, मतलब कुछ कंजक्शन जो हम पढ़ेंगे जो इम्पोर्टेंट होते हैं। फर्स्ट है एंड, बट, आइदर और, नाइदर नॉर, और होता है येट एंड सो। ये हम छह कंजंक्शन पढ़ने वाले हैं। देखिए एंड का यूज़ जब होता है जब हम किसी दो, दो या दो से ज़्यादा सिमिलर आइडियाज़ को ज्वाइन करते हैं, जैसे Rani is beautiful and so is Bhavna. ठीक है, तो रानी भी ब्यूटीफुल है और भावना भी ब्यूटीफुल है, तो ये सेम आइडियाज़ हो गए। नेक्स्ट है to show one idea comes after another. एक आइडिया के बाद अगर दूसरा आइडिया आता है तो उसमें भी हम एंड यूज़ करते हैं। Seema wants to market and brought some grocery, तो सीमा कहाँ जाना चाहती थी, मार्केट, और साथ में क्या खरीदना चाहती थी बच्चों, ग्रॉसरी। अब आगे चलते हैं, थर्ड है to show that one idea is the result of another. ठीक है, एक आइडिया को शो करता है साथ ही अदर का रिजल्ट भी शो करता है। We saw a stray bull coming and we climb on the tree. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं वर्ड की तरफ। To join contrasting ideas, contrasting ideas को ज्वाइन करने के काम आता है। जैसे कि Sangeeta is not intelligent but she is very honest. Contrast का मतलब होता है अपोजिट, एक दूसरे का opposite. In the same sense as with the exception of no one what I wished Pandit ji on his birthday. ठीक है, no one but I wish, मतलब कोई विश नहीं करता लेकिन मैंने विश किया। ठीक है, एक्सेप्शन के लिए भी यूज़ होता है बट। अब आगे चलते हैं। आइदर डैश और टू शो चॉइस और पॉसिबिलिटीज़। ठीक है, आइदर और किसके लिए यूज़ होता है बच्चों? पॉसिबिलिटीज़ के लिए और चॉइस के लिए। नाइदर नॉर, नाइदर में हम रिजेक्ट करते हैं। रिजेक्ट रिफ्यूज़ बोथ ऑप्शन, मतलब बोथ ऑप्शन को हमें दो ऑप्शन दिए होंगे, दोनों को रिजेक्ट करेंगे। नाइदर संजय और nor Rohit help me in homework. Yet to show strong contrast, अगर हमें स्ट्रॉन्ग कंट्रास्ट दिखाना तो हम वहाँ यूज़ करते हैं yet. It felt strong strange, it felt strange and yet so wonderful to sky in the summer. So to show the result of first idea, ठीक है, फर्स्ट आइडिया का रिजल्ट शो करता है। As he was excited so he dance in the party by late night, in the late night, sorry in the party by late night. अब आगे चलते हैं in the sense of in addition to. ठीक है, अगर हम इन एडिशन टू भी, मतलब टू का एडिशन भी करते हैं तो भी हम किसका यूज़ करते हैं? शो का। They are watching movie so are we, मतलब एडिशन में भी हम किसका यूज़ करेंगे बच्चों? सो का। अब आगे चलते हैं और कंप्लीट कर लेते हैं, कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, इनको किसका यूज़ करना है हमें? आइदर और बट सो नाइदर येट, ठीक है, और एंड। आगे चलते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन है Shilpa wants to store and, यहाँ पे क्या आएगा बच्चों? And brought a few dresses, वो स्टोर जाएगी और कुछ ड्रेसेस खरीदेगी। It was a small house but, यहाँ पे क्या आएगा? But it was beautiful. Shyam Sundar wants to be a wanted to be a pilot so he study hard. ठीक है, वो पायलट बनना चाहता है इसलिए वो मेहनत कर रहा है। The dog must be hiding either, यहाँ पे क्या आएगा? Either, E I T H E R, either behind the curtain और अंडर द बेड, मतलब इन दोनों में से कहीं से कहीं भी जो डॉग है, डॉग को छिपना चाहिए। We waited for hours and hours dash the bus did not come. ठीक है, मैंने घंटों वेट कर लिया बट अभी तक बस नहीं आई है। Yet the bus did not come. I cooked lunch dash my sister tidied the rooms. ठीक है, I cooked lunch but my sister tied tidied the room. I was dash my fault dash his fault in breaking my the chair. यहाँ पे आएगा I was, it was, sorry, it was neither, N I T H E R, neither my fault nor his fault. ठीक है, ना ही मेरी गलती है ना ही उसकी गलती, ना ही मेरी गलती से और ना ही उसकी गलती से कुर्सी टूटी थी। अब आगे चलते हैं। You should be dash a doctor dash a engineer. तो मैं क्या बनना चाहिए? आइदर, यहाँ पे क्या आएगा बच्चों? Either, E I T H E R, either a doctor और एन इंजीनियर। ठीक है, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। It was a pleasant evening dash we went for a walk around the town. यहाँ पे आ जाएगा आपका yet. It was a pleasant evening yet we want to we want for a walk around the town. Next चलते हैं। It was early dash we were all ready for bed after a long hike. तो यहाँ पे आएगा it was early so we were all ready for bed after our long hike. तो बच्चों ये थी आपकी worksheet. अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।